यूटूब में जाकर सीटी न्यूज पलामू को सब्सक्राइब करें वह बेल आइटम धबाकर पाएं प्रमंडर की ताजा खबरें सबसे पहले सबसे आगे सद्गुरू सदाफल देव बिहंगम्योग संस्थान की संथ प्रवर बिज्ञान दीजी महराज की पावज जर्म दिवस की मौकी पर संसमाज की पलामू जिलाई काई की उरसी डालतेंगे सहर की नवाटोली मोहला असिद सीनरायन मल्टे स्पेसलिटी हॉस्पिटल में रगदां सिवर का अयुजन किया गया रगदां सिवर का उद्गाटन बतावर मुकतिती पुलिस अदिक्चक इंदित महता संस्थान की प्रदेश समनवेक डॉक्टर पंकई दूबे अनमंत्री ललेत सिंग प्राख्यात चिकित्सक डॉक्टर राहुल अगरवाल एवं रेटकर सोसाइटी के जीला सचिव डॉक् चालित गति बीधियों से समाज को काफी लाब मिल रहा है उन्होंने रगदान को महापर्व के रूपे मना जाने पर बल देते हुए सरकारी गैर सरकारी संस्था संगटनों से भी रगदान सिवर के आयोजन की बाते कही रगदान जीवनदान के समान है और जीवनदान से नरायना वस्पिटल में बलाड आया था उभी अमर्जेंसी में इस नरायना जो सुपरेस्टेटर्टी होस्पिटल है यहां पर आज विहंगम योग संस्थान के दुआरा जो है एक रगदान कार्ज करम कायोजन किया गया इसी में लोग पस्तित हुए हैं बहुत ही सराहनिय कार्ज है रक्तदान का जो यह सिलसिला है लगातार चलता आ रहा है मैं तमाम लिहंगम योग संस्थान के सभी पदादीकारियों को मैं यह करता हूँ धन्यवाद देता हूँ साथ ही साथ जो रेट ग्रोस के उपाध्यक्ष हैं उसके अलावा जो सचीव है राना अरुन सीं जी और सत्यजीत गुत्ता जी डॉक्टर साथ इन सभों को मैं जो है इन लोगों का मैं दन्यवाद देते हुए यह कहना चाहूंगा कि पलामु जिला में बहुत सारे समाजिक संगठन हैं गय सरकारी संगठन हैं बहुत सारे सांस्कृतिक मंच हैं बहुत सारे अभिवावक म मन्च है इन सभी के सलस्यों से मैं अपील करना जाओंगा कि वो रक्तदान की परंपरा को पलामू में जादा से जादा बढ़ाएं ताकि जो है ये जो कई बार जो गटनाए देखने और सुनने को मिलती हैं इस तरह की गटनाओं को समाज जो है अपने योगदान से कम कर सकता ह है और रक्तदान को पलामू में एक महापर्व की तरह मनाए जाने की जरूरत है